नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। कांग्रेस के युवराज राहुल गांधी कब क्या बोलते कुछ कहा नहीं जा सकता। विवादित कई बयानों को लेकर वो कई बार बुरे फंस चुके हैं, कई मामले कोर्ट में हैं, पर राहुल गांधी जो हैं अपनी आदतों से बाज नहीं आते हैं। एक बार फिर से राहुल गांधी ने विवादित बयान दिया है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि यूपी का भविष्य शराब पीकर नशे में डांस कर रहा है। राहुल गांधी ने कहा कि मैं बनारस गया, वहां पर देखा कि युवा शराब के नशे में सड़क पर पड़ा है, गाना बज रहा है, वो नाच रहा है। राहुल गांधी ने काशी और यूपी के युवाओं की घोर बेइज्जती की है। तो आज राहुल गांधी के इस घिनौने बयान पर ही चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
राहुल गांधी की तरफ से इस तरह का बयान आना है, वैसे कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन क्या जानबूझकर इस तरह के बयान दे रहे हैं?
अब एक बात तो वही बता सकते हैं कि वो तो जीप के ऊपर हाथ हिलाते हुए चलते हैं, ओपन जीप के ऊपर।
जी,
कैसे वो पहचान लिए कि जो डांस कर रहा है वो नशे में धुत है? नशेड़ियों को पहचानने की बहुत अच्छी कला है इनके पास।
कला
दूर से ही पहचान लेते कि अच्छा वो, अच्छा वो लोग जो डांस कर रहा है वो नशे में धुत है। क्या पारखी नजर है। ये नजर किसी और चीज में लगी होती तो राहुल बाबा यात्रा पर नहीं होते, पॉलिटिकल कैंपेन कहीं कर रहे होते। क्यों ऐसी बातें कर रहे हैं? अभी कुछ दिन पहले उनका एक और वीडियो आया था, क्या हो गया है आप लोगों को, क्या हो गया है, क्यों दिन रात जय श्री राम जय श्री राम कर रहे हो? अरे जय श्री राम ना करे तो क्या करें, अल्लाह अकबर, क्या बात है। लोग अपने हिसाब से जिए नहीं, तुम्हारे सोच के मुताबिक जिए। वही घिसा पिटा रिकॉर्ड पूरा वो चला है जब से वो मणिपुर से, तब से अभी तक वही घिसा पिटा रिकॉर्ड। कहीं बोलते कि भाई देखिए पेट्रोल भराने आप जाते हैं तो जैसे ही आप पैसा डालते हैं वो सीधे पैसा चला जाता है अडानी के पास,
अडानी से ज्यादा प्यार हो गया है।
मोदी जी के दो दोस्तों के पास पैसे चले जाते हैं। कैलिबर पर सवाल उठा रहे, बोले हमेशा का बेटा बैट पकड़ने नहीं जानता क्रिकेट बोर्ड का। अरे बड़ा अच्छा काम कर रहा है, बड़ा अच्छा काम कर रहा है। और तमाम क्रिकेटर से पूछिए, सुनील गावस्कर को फोन करके पूछिए, जो बड़े बड़े सीनियर प्लेयर्स हैं उनको पूछिए कि बीसीसीआई कैसे मैनेज हो रहा है।
जी,
और बीसीसीआई का ही चीफ नहीं है। Rahul Gandhi को थोड़ा सा मैं करेक्ट कर दूं, अभी दो दिन पहले वो पूरा एशिया के क्रिकेट एसोसिएशन के चीफ घोषित हुए हैं। अच्छा काम हो रहा है, आपको जो काम करना है आपसे वो हो नहीं रहा है। क्यों हो रहा है ऐसा? क्यों इस तरह का भाषण वो दे रहे हैं? मुझे बताएगा भाई काशी के बारे में बोल रहे हैं, भाई काशी में गए तो कोई तस्वीर मेरे आए
काशी में देखा उसी का जिक्र कर रहे हैं।
तो भाई काशी की कोई तस्वीर आई? सुनने में आया वो पूजा करने गए थे, लेकिन वो वोट बैंक की राजनीति के चक्कर में भोलेनाथ के पास जो है, क्योंकि वो ज्ञानवापी का मसला अलग चल रहा है, तो
उस पर उन्होंने हालांकि बयान दिया है, वो कह रहे हैं कि मुझे फोन ले जाने की इजाजत नहीं दी गई, मैं बहुत बड़ा शिव भक्त हूँ।
अच्छा, तो फोन ले जाने की इजाजत मिल गई थी देवघर में, अपने फोन से आपने फोटो खींचा, बड़े लंबे हाथ है भाई, सेल्फी दूर से ही आ जाता है पूरा फ्रेम। कैमरामैन तो पचास लेके चलते हैं आप, आप अपने फोन से फोटो खींचते हो। खैर आप समझ सकते हैं कि भाई क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि ज्ञानवापी का मसला चल रहा है। वहां पे जाने का मतलब था कि भाई आप जो है दो बातें करते, एक तो प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसा बनाया, उनको मालूम है भाई ट्रोल होते कि भाई वही रास्ता, वही फोटो, वही सब कुछ, तो लोग कहते भाई देखो मोदी ने मंदिर बनाया, कॉरिडोर बनाया और ये जो है पूजा करने पहुंचा।
जी। जी।
कांग्रेस नहीं कर सकी। और दूसरा इसका रेमिफिकेशन ये था कि फिर वहां जाने का मतलब था कि ज्ञानवापी के ऊपर फिर जो है उनको आगे सवाल जवाब देना पड़ता, मुसलमान नाराज हो सकते थे। तो ये तो दो रीजन है। अब बयान जो जुबान फिसल रही है वो क्यों? भाई जहां जा रहे हैं वहीं प्रॉब्लम हो जा रहा है, जहां जा रहे हैं वहीं प्रॉब्लम हो जा रहा है।
जी जी।
यूपी घुसे, बड़ी बड़ी तीन चार खबरें आ गई। भाई एक तो झटका पहले लग गया था कि जयंत बाबू जो है चले गए, इंडिया छोड़ के निकल लिए। और CongressParty ये कह रही थी कि अभी AkhileshYadav अभी भी हमारे साथ है, लास्ट ऑफर दिया सत्रह, लेना है लो नहीं तो जाओ। और खबर आ गई कि CongressParty उस पर एग्रीड नहीं है। तो ये जो लगातार दबाव पड़ रहा है, लगातार ये जो दबाव कि अरे बिहार गए, नीतीश बाबू चले गए, असम गए, बदरुद्दीन चला गया, बंगाल गए, ममता चली गई, सब एक एक करके जो है सब कुछ छिन्न भिन्न हो रहा है। जब तक महाराष्ट्र पहुंचेंगे पता नहीं क्या हो जाए। और कोई तो ये भी कह रहा है कि दो तारीख को वो इंटर करने वाले मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश में जिस दिन इंटर करेंगे उस दिन कमलनाथ खेल करेंगे कि हर जगह जो है वो टोटल, क्या बोला था इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के लिए कि पनौती है, है ना।
जी पनौती है,
कौन पनौती है ये अमित शाह ने बता दिया। आप जहां आपके कदम पड़ रहे हैं, कांग्रेस पार्टी छिन्न भिन्न हो जा रही है।
लेकिन राहुल गांधी के बयानों का जिक्र करें तो राहुल गांधी ने मोदी सरनेम पर टिप्पणी की, अमित शाह को हत्यारा बताया, सावरकर का भी मानहानि का केस चल रहा है, आरएसएस को लेकर भी मानहानि का केस है, चौदह से पंद्रह ऐसे केसेस हैं जो अभी भी चल रहे हैं। फिर राहुल गांधी ने युवाओं को लेकर ये बयान दे दिया, क्या इस पर अब कार्रवाई होगी?
देखिए, कार्रवाई जनरली नहीं होती। अगर विपक्ष के किसी लीडर के कुछ बयान के ऊपर जेल जाना, कोर्ट कचहरी, ये सारी चीजें अगर हो रही है तो उसमें दो तीन चीजें समझने की है। इसका मतलब ये है कि राहुल गांधी का एक तो सामने आ गया कि पार्टी के अंदर वरिष्ठ लीडर्स के साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं है। यह भी मालूम चल रहा है इससे कि आपका एक मुख्य विपक्षी पार्टी के लीडर के नाते आपका भारतीय जनता पार्टी सरकार चलाने वाली पार्टी के टॉप लीडर्स के साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं है, कोई बातचीत नहीं है। बातचीत होती तो बीजेपी के लीडर स्वयं कहते सुल्तानपुर वाले को, भाई क्या कर रहे हो, केस वापस लो। ये पहले होता था। राहुल गांधी के पदार्पण, जब से वो कांग्रेस पार्टी का कमान अपने हाथ में लिया है, तब से ये कल्चर जो है, पॉलिटिकल कल्चर दिल्ली में, वो खत्म हो गया है, दुश्मनी हो गई है। पहले क्या होता था भाई, लड़ते थे झगड़ते थे, सामने हम लोगों को तो मालूम है कि किसी घर में सारे लीडर जो है अभी पार्लियामेंट के अंदर एक दूसरे को चढ़ाई किए हुए, शाम को सब एक साथ जो है बैठ करके पार्टी कर रहे हैं। कल्चर था ये, किसी का कोई काम है, किसी का कुछ है, किसी का कुछ है। भाई प्रधानमंत्री तो हमेशा नहीं रहे अटल बिहारी वाजपेयी, एक फोन उठाते थे, भाई ये हो रहा है, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा। बड़े बड़े लीडर्स के बीच कम्युनिकेशन होता था, एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट था। और ये एब्सेंस जो उसका, ये जो कल्चर, ये जो कटुता आई है, ये राहुल गांधी के नेचर की वजह से, अन्यथा इस तरह की चीजें नहीं होती। आप प्रधानमंत्री को अटैक करते हो, बिलो द बेल्ट जाकर के आप अटैक करते हो, कभी परिवार को घसीट लोगे, कभी किस घसीट लोगे, कसी। आप देखिए, जो व्यक्ति राजनीति में है, परिवार का व्यक्ति है, राजनीति में है, उसको घसीटो कोई दिक्कत नहीं है। भाई प्रियंका वाड्रा के बच्चों का कोई को ड्रैग करता है राजनीति में? नहीं, करना भी नहीं चाहिए। अमित शाह के बेटे राजनीति में नहीं है, क्यों ड्रैग करते हो भाई? तो फिर कुछ आप उल्टा पुल्टा करोगे तो मालूम चलेगा कि भाई आपके ऊपर केस होगा फिर। और जब आपको ये मालूम है कि मेरे बोलने से केस हो सकता है, तो वैसी जुबान नहीं बोलनी चाहिए। लेकिन इतना समझदारी होती है तो फिर राहुल गांधी ही क्या होते वो।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो यूपी के Raebareli पहुंची कांग्रेस की न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश के युवाओं को लेकर विवादित बयान दिया। राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश के युवाओं को नशेड़ी बताया है, जिसको लेकर अब विरोध भी शुरू हो गया है और एक बार फिर से राहुल गांधी अपने विवादित बयान को लेकर बुरे फंसते नजर आ रहे हैं। आप अपनी राय इस पर कमेंट करके लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।